नमस्कार कल मैंने बलैक फंगस के उपचार के लिए जो वीडियो बनाई थी उस पर दो परकार के परशन आए हैं एक परसन में तो ये पूछा गया है कि माता जी जिनको बलैक फंगस हो गया क्या इन ओजद्यों को सिर्फ वही खाए या जिनको नहीं हुआ है वो भी खा सकते हैं दूसरा परसन आया है कि जो आपने बलैक फंगस में ओजद्यां बताई हैं ये कहा मिलेगी तो दोनों का उत्तर ये है बिटे पहला तो उत्तर ये है कि ये हर एक आईरवेदी कंपनिया बनाती हैं आप डाबर की ले सकते हैं उज़ा की ले सकते हैं और पतांजली की ले सकते हैं बैदनाथ की ले सकते हैं जिस कमपनी पर भी आपको विश्वास है या आपके नजदी के उसी कमपनी के आप ले सकते हैं दूसरे परसन का उतर यह है जिनको बलैक फंगस हो गया है अगर वो इंदवाईयों को खाते हैं तो वो सवस्त हो जाएंगे और जिनको नहीं ह वो खाएंगे तो उनको यह समिश्या नहीं आएगी तो दोनों परकार का पर्योग कर सकते हैं आगली बात यह है जो मैंने काढ़े बनाने सिकाए थे वो भी आपको साथ में लेने अवश्या है तो इन चीजों का पर्योग कीजिए लाब उठाए धन्यवाद नमस्कार पर्योग कीजिए लाब अराएंगे एवश्या वाराएंगे टाराएंगे लाब आपको साथाए नमस्कार